हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत कर रही हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कंप्लीट प्रोसेस Election Duty का। चुनाव ड्यूटी के दौरान होने वाली पूरी प्रक्रिया किस तरह से होगी उसको हम इस एक वीडियो में जानेंगे। बहुत ज़्यादा लंबी ये वीडियो नहीं होने वाली है, तो आप लोगों से आशा है कि आप पूरी वीडियो को देखेंगे, जिससे कि पूरा प्रोसेस अच्छे से हमें समझ आ जाएगा। शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो हम लोगों का काम रहेगा वो रहेगा ईवीएम मशीन का चुनाव। हम लोगों को ईवीएम मशीन दी जाएगी, उसको चुनना होगा। तो उसके अंदर हमें देखना है कि बीयू एंड जो सीयू है, जो दो मशीन है, ballot unit and control unit, उसको हमें जो उसका कवर है उस बॉक्स से निकाल करके देखना है कि वो सील है या नहीं है, और जो उसका एड्रेस टैग है वो वहाँ पर है कि नहीं, ये चेक करना है। सेकंड, बीयू के केबल को वीवीपैट से और वीवीपैट को सीयू के पिछले हिस्से में स्थित सॉकेट से जोड़कर स्विच ऑन करके देखना है कि मशीन हमारी सही से काम कर रही है। तीसरे नंबर पर ईवीएम के नंबर एवं इसकी बैटरी स्टेटस को चेक करना है। सीयू के टोटल बटन को दबाकर यह देख लेना है कि मशीन में पूर्व से कोई आंकड़ा तो स्टोर नहीं है, यानी कि मशीन को अच्छे से क्लियर किया गया है या नहीं, इसको हमें चेक करना है। यदि मशीन में कोई आंकड़ा है तो इसे सीआरसी यानी कि सबसे पहले क्लोज करना है, फिर रिजल्ट पर बटन दबाना है और फिर क्लियर बटन दबाना है, और जब एंड लिखा हुआ आ जाएगा तो इन बटनों के द्वारा उस आंकड़े को डिलीट कर देना है। सिक्स नंबर पर मॉक पोल दिखाने हेतु पोलिंग एजेंट्स को बुला लेना है। मॉक पोल हमें कितने करने हैं? लगभग 50 मॉक पोल करने होते हैं और वो हमारे पोलिंग एजेंट्स के सामने होंगे। तो अब मॉक पोल की प्रक्रिया किस तरह से होगी उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले टोटल बटन को दबाकर एजेंट्स को दिखाया जाएगा कि पोल्ड वोट शून्य है, यानी कि कोई भी काउंटिंग वहाँ पर शो नहीं हो रही है। कैंडिडेट की जो संख्या है वो मतपत्र के अनुसार है, ये हमको एजेंट्स को दिखाना है। सेकंड, सीयू का बैलेट बटन दबाना है, इससे सीयू का बिजी बल्ब लाल एवं बीयू का रेडी बल्ब हरा जलने लगेगा। थर्ड नंबर, पोलिंग एजेंट्स द्वारा वोट डलवाए जाएँगे। वोट पड़ने पर बैलेट यूनिट का रेडी बल्ब बुझ जाएगा और अभ्यर्थी के नाम के आगे का लाल बल्ब जल जाएगा तथा सीयू से लंबी बीप की ध्वनि हमको सुनाई देगी। फोर, वोट हो जाने के बाद टोटल का बटन दबाना है, इससे कुल डाले गए वोट की संख्या डिस्प्ले पर शो होने लगेगी। आप क्या करना है, वापस से सीआरसी बटन को दबाना है और मॉक पोल को समाप्त कर देना है और फॉर्म को भर लेना है। सीआरसी इसके पश्चात क्लोज बटन कर देना है और आपका जो मॉक पोलिंग है वो समाप्त हो जाएगी। रिजल्ट बटन प्रत्येक अभ्यर्थी की मत दिखाएगा और क्लियर बटन ईवीएम में दर्ज वोटों को डिलीट कर देगा। ये तीन प्रोसेस सीआरसी कहलाते हैं। इसके बाद हमें देखनी है सीलिंग ऑफ ईवीएम। अब हमें क्या करना है, कंट्रोल यूनिट को स्विच ऑफ कर देना है। एक ग्रीन पेपर सील लेकर के उसके सफ़ेद भाग पर हस्ताक्षर करके प्रभेदक चिन्ह लगा दें और पोलिंग एजेंट से भी हस्ताक्षर करा लें और सील की संख्या को नोट कर लें। अब रिजल्ट सेक्शन को खोलकर इसे इसके इलिप्टिकल खांचे में सील के हरे भाग के ऊपर रखते हुए लगाना है ताकि जो सफ़ेद भाग है वो खांचे से दिखाई पड़ता रहे। नेक्स्ट, रिजल्ट सेक्शन का भीतरी दरवाज़ा बंद करके पेपर के सील, पेपर सील के दोनों सिरों को बाहर की तरफ निकाल लेना है। क्लोज बटन वाले भाग में एक स्पेशल टैग रखना है, इस पर सीयू का नंबर अंकित करना है, हस्ताक्षर करना है। स्पेशल टैग को बगल में बने छिद्र से धागा डाल करके सील कर देना है। सील टैग साथ में दिया जाता है। अब रिजल्ट सेक्शन के बाहरी दरवाजे को बंद कर उसमें एक एड्रेस टैग लगा दें और इसको भी सील कर दें। ये अब हो गई हमारी जो मशीन है वो सील हो गई। अब उसके अंदर स्ट्रिप सीलिंग कैसे करनी है, तो सबसे पहले तो क्लोज बटन जो है उस पर कैप लगा देनी है। स्ट्रिप सील के गोंदयुक्त भाग ए को मशीन पर ऊपर की ओर रखकर ग्रीन पेपर सील के निचले छोर को उस पर आ, मतलब सटा देना है। अब स्ट्रिप सील को मोड़कर बी भाग को ग्रीन पेपर सील पर सपाट देना है। इससे स्ट्रिप सील का सी भाग जो है ऊपर हो जाएगा और ग्रीन पेपर सील का ऊपरी ऊपरी जो छोर है वो आ जाएगा। अब स्ट्रिप सील को क्लोज बटन के कैप के नीचे से ले जा कर के मशीन के नीचे घुमाकर ऊपर लाना है। ग्रीन पेपर सील के ऊपरी छोर पर डी भाग को सटा देना है। ईवीएम को ऑन करना है और मतदान को प्रारंभ कर देना है। अब जब ये सील हो गया है तो अब ये सीलिंग नहीं खुलेगी और मतदान आरंभ हो जाएगा। मतदान से पहले हमको कौन सी तैयारी करनी है, तो पोलिंग एजेंट्स को एपिक्स एवं अभ्यर्थियों द्वारा निर्गत नियुक्ति पत्रों की जांच कर लेनी है। मॉक पोल निर्धारित समय पर करना है, चाहे उस समय पोलिंग एजेंट्स रहें ना रहें। वैसे कोशिश करनी है कि पोलिंग एजेंट्स वहाँ पर उपस्थित रहें। मॉक पोल का जो प्रपत्र है वो दो प्रति में तैयार कर देना है और इसकी जो सूचना है वो सेक्टर मजिस्ट्रेट को दे देना है। उपस्थित पोलिंग एजेंट्स को रजिस्टर सत्रह ए एवं मतदान सूची दिखा देनी है। बैलेट यूनिट का कार्डबोर्ड टांग देना है, मतदान पूर्व की घोषणा पढ़नी है और हस्ताक्षर करने हैं।
अब शुरू होती है हमारी मतदान की प्रक्रिया। तो मतदाता सबसे पहले वोटर स्लिप एवं अपना एपिक कार्ड लेकर पी वन के पास यानी पोलिंग ऑफिसर फर्स्ट के पास जाएंगे, जो मतदाता सूची के अनुसार उनकी पहचान करेंगे। एक आइडेंटिटी कार्ड, वोटर स्लिप भी हो, होगी और उसके पास अपना एक आइडेंटिटी प्रूफ भी होगा, जिसके अंदर उसका पैन कार्ड, उसका आधार कार्ड, वोटर स्लिप, उसका बैंक पासबुक ये और पेंशन वाला पेपर भी चल सकता है। इसके बाद वो पोलिंग टू के पास जाएगा, जो सत्रह ए रजिस्टर में उसका क्रमांक लिखेगा और उससे हस्ताक्षर करवाएगा और एक मतदाता पर्ची भी जारी करेगा पोलिंग टू। अब जो मतदाता पर्ची होगी उसको लेकर के जो वोटर है वो पोलिंग थ्री के पास जाएगा और उसके बाद पोलिंग थ्री ऑफिसर उनकी तर्जनी उंगली पर एक स्याही लगाएंगे। ध्यान रखना है कि वो जो स्याही है वो उसको पहुंच ना दें। बैलेट बटन दबा करके वो अपना जो मत है वो देगा। जो स्याही वाला जो प्रभारी होता है वो पी टू होता है, लेकिन पी टू पी टू की व्यस्तता के कारण, क्योंकि उसको एक स्लिप भरनी होती है और उसको ऐसे रजिस्टर करना होता है सत्रह ए में, इस कारण से ये वाला काम पी थ्री ऑफिसर भी कर सकते हैं आपसी सहमति से। हर दो घंटे पर सी यू के टोटल बटन को दबाकर डाले गए कुल मतों की संख्या का मिलान रजिस्टर सत्रह ए से करते रहना है, जिससे कि हम सही जा रहे हैं इसका अनुमान हमको लगातार लगता रहेगा। इसके पश्चात मतदान जब समाप्त हो जाएगा तो समाप्त होने से आधा घंटे पहले जितने भी लोग हैं जो लाइन में खड़े हुए हैं उन सभी को पर्ची बांट देनी है, जिससे कि साढ़े पाँच बजे तक जो हमारा निर्धारित समय है मतदान का वो अपना समय पर समाप्त हो जाए। एक बार लाइन के लाइन में जितने लोग आ जाएंगे उसके बाद बाकी बचे हुए समय के पश्चात मतदान नहीं कर पाएंगे। अब मतदान प्रक्रिया के बाद क्या करना है? अंतिम मतदाता द्वारा मत देने के बाद क्लोज बटन दबाकर उस पर कैप लगा देनी है। जो प्रारूप सत्रह सी में रिकॉर्ड किए गए मतों का लेखा एवं पेपर सील का लेखा दो प्रति में तैयार करना है। मतदान समाप्ति के बाद बैलेट यूनिट और कंट्रोल यूनिट का संबंध विच्छेद कर दें, यानी कि जो प्लग है उसको निकाल दें और सी यू का जो स्विच है उसको ऑफ कर दें। अब इन्हें अलग-अलग बक्से में डालकर उसके ऊपर एड्रेस टैग लगा दें और उसको सील कर दें। समस्त निर्वाचन कागजातों एवं सामग्रियों को चार अलग-अलग लिफाफों में पैक कर दें।
अब है हमारे ग्रीन पैकेट्स, स्टडी पैकेट्स। तो निर्वाचक नामवाली की चिन्हित प्रति पी वन, मतदाता पंजी जिसको हम बोलते हैं सत्रह ए, मतदाता पर्ची जो रहती है पोलिंग ऑफिसर टू के पास, प्रयुक्त निविदित मतपत्र और प्रपत्र सत्रह बी, अप्रयुक्त निविदित मतपत्र। तो इस तरह से ये पांच लिफाफे होते हैं। छोटे पैकेटों को सील करके एक बड़े लिफाफे में रखना है और फिर बड़े लिफाफे को भी सील कर देना है। अब बारी आ जाती है येलो लिफाफों की। तो निर्वाचक नामवाली की अचिन्हित प्रतियां होती हैं इसमें, पोलिंग एजेंट्स का नियुक्ति पत्र होता है, इलेक्शन ड्यूटी सर्टिफिकेट जिसको ईडीसी बोलते हैं वो होता है, चैलेंज वोट की सूची होती है और जो हमारे ब्लाइंड और स्थिलांग मतों की सूची इसमें होती है, आयु संबंधी घोषणा पत्र इसमें होते हैं, चैलेंज वोट की जो रसीद होती है वो इसमें होती है और अप्रयुक्त एवं क्षतिग्रस्त जो पेपर सील होती हैं वो इसके अंदर रखी जाती हैं। अप्रयुक्त मतदाता पर्ची, अप्रयुक्त स्ट्रिप सील और जो प्रयोग में नहीं लाए गए वो स्पेशल टैग, ये केवल बड़े लिफाफे में सील करना होता है। अब होता है खुला पैकेट जो कि ब्राउन कलर का होता है। इसके अंदर रिकॉर्ड किए गए मतों का लेखा होता है, पेपर सील अकाउंट होता है, पीठासीन पदाधिकारी की घोषणा पत्र होती है, पीठासीन पदाधिकारी की डायरी होती है, वोटर टर्नआउट रिपोर्ट होती है, सोलह सूत्री प्रेक्षक रिपोर्ट, मॉक पोल का प्रमाण पत्र, इन सभी लिफाफों को खुले रखना है। इसके साथ विजिट शीट भी मांगी जा सकती है। इन सभी की दो प्रतियां यानी कि दो सेट भर के अलग-अलग जमा करने होते हैं। इसके अलावा एक अन्य लिफाफा होता है। इस लिफाफे में मतदान समाप्ति के बाद बचे हुए सभी सामग्रियों को रख कर बांध कर देना होता है और ईवीएम मशीन के साथ जमा करना होता है। तो ये थी पूरी की पूरी हमारी चुनाव की प्रक्रिया, इलेक्शन किस तरह से होगा स्टार्टिंग से लेकर के लास्ट तक, और फिर इसको सबमिट कराना होता है वहीं से जहाँ से हमने इसको रिसीव किया होता है रिसेप्शन काउंटर पे। आशा करती हूँ ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस है वो हम लोगों को बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। सभी ने पहले भी किया हुआ है, कुछ नए लोग हैं। आशा करती हूँ वीडियो आप लोगों को काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो मेरी वीडियो को लाइक करना है और अपने सभी साथियों तक शेयर करना है। चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की और अपडेट्स के लिए। साथ ही साथ शिक्षा प्रवाह पर मिलते हैं सभी सब्जेक्ट के CBSE sample paper, model test paper, previous year paper का सॉल्यूशन, डेट शीट, रिजल्ट्स और चित्रकला यानी कि पेंटिंग सब्जेक्ट के सभी तरह के नोट्स।